जमुकश्मीर के पुंच में शही जवान और अंग जेब के परिवार से रक्षा मंत्री निर्मला सीतरमन ने मुलाकात की उनके परिवार वालों का होसला बढ़ाया परिवार से मिलकर रक्षा मंत्री सीतरमन ने कहा कि यह परिवार पूरे देश के लिए प्रेड़ना है इस द जवान शहीद औरंग जेब के परिवार से मुलाकात करने रक्षा मंतरी निर्मला सीतरमन बुधवार को जम्मु कश्मीर के पुंच पहुंची निर्मला ने यहां औरंग जेब के घर उनके परीजनों से मुलाकात की निर्मला ने काफी देर तक औरंग जेब के पिता से बात क शहीद औरंग जेब के परिवार से मिलने के बाद निर्मलासी दरवन ने कहा कि आज मैंने औरंग जेब के परिवार के साथ समय बिताया ये परिवार पुरे देश के लिए प्रेड़ना है। इससे पहले सेना प्रमुक विपिन रावत ने भी उनके परिवार से मुलाकात की थी। बता दें कि जमु कश्मीर में सीज फायर खत्म होने से एक दिन पहले ही आतंग्यों ने सेना के जवान औरंग जेब को मार दिया था दक्शनी कश्मीर के सोपिया जिले में आतंग्यों द्वरा अगवा की जाने के बाद मार दिये गए राइफल मैन औरंग जेब को पुंच जिले के सलानी गाउं में भारत समर्थक और पाकिस्तान विरोधी नारों के बीच रविवार को सुपुर दिखा किया गया था। गम इसी दोरान पुलवामा के कालमपोरा से आतंग्यों ने उनका अफरन कर लिया था। 14 जून की शाम पुलिस और स्रेना के संयुक्त दल ने औरंग जेब का शोव कालमपोरा से करीब 10 किलोमेटर दूर गुसू नाम के गाउं से बरामत किया था। उनके सिर और गर्दन पर ग मैंने कहा मेरा भाई नीजी गाड़ी से पुंच आ रहा था। वो मुझसे बात कर रहे थे। मैंने गाड़ी रुकवाने की आवाद सुनी। मुझे लगा कि कुछ जाच हो रही है। मुझे बिलकुल अंदाजा नहीं था। मेरे निहत्य भाई को आतंक्यों ने आगवा कर अरिया है। व्योरो रिपोर्ट एनिवन न्यूज।